तो हे गाइस, चलिए शुरू करते हैं quick revision of mesh analysis. Mesh analysis में हम करंट की वैल्यूज़ को फाइंड करते हैं इन अ सर्किट में, और इस, इसकी मदद से आप किसी भी ब्रांच में कितना करंट फ्लो हो रहा है ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये एक नोडल एनालिसिस का अल्टरनेटिव है, बट इसमें कुछ ड्रॉबैक्स है। नोडल एनालिसिस यूनिवर्सल है, यूनिवर्सल नहीं है, आप इसको हर जगह यूज़ नहीं कर सकते। इसके यूज़ करने के कुछ पॉइंट्स होते हैं वो आपको ध्यान में रखते हैं। या तो आपको हर रेजिस्टेंस या फिर हर एलिमेंट पर आपको वोल्टेज की वैल्यू पता होनी चाहिए, तब आप इसे फाइंड कर सकते हैं। जब अगर आपको वोल्टेज की वैल्यू पता है तो आप क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज जैसा आपको जाना चाहे आप वैसे आप मूव कर सकते हैं। इसके अलावा आपको करंट की डायरेक्शन भी पता होनी चाहिए सर्किट में, किस लूप में कौन सी करंट की डायरेक्शन है, ये क्वेश्चन में दी रखी होगी तभी आप उसे अप्लाई कर सकते हैं, आप खुद से अज्यूम नहीं कर सकते। तीसरी पॉइंट ये कि जिस पॉइंट से आपने स्टार्ट किया है उसी पॉइंट पे आके आपको ख़त्म करना है। मैं आपको क्वेश्चन में बताऊंगा आपको किस तरह से परफॉर्म करना है। और चौथा पॉइंट जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर कोई भी एलिमेंट है, अगर करंट अगर करंट उसकी तरफ जा रहा है जो पॉजिटिव टर्मिनल से एंटर होकर नेगेटिव टर्मिनल से बाहर आता है यानी एग्जिट करता है करंट, तो उस केस में हम करंट के वैल्यू को नेगेटिव लेते हैं। ये आपको मैं साइन कन्वर्जेशन है, मैं आपको उस क्वेश्चन में बता दूंगा कि आपको किस तरह से लिखना है। तो गाइस, जैसा कि आपके सामने एक सर्किट दे रखा है जिसमें आपको I one, I to और I three की वैल्यूज़ दे रखी है। अब यहाँ पर आपको दो तरीके से आप अप्रोच कर सकते हो। पहला तो आपका तरीका ये हो जाता है कि अगर आपको हर एलिमेंट पर अगर वोल्टेज दे रखा तो तब आप एम, Mesh Analysis लगा सकते हो, या फिर आपको करंट की डायरेक्शन ऑलरेडी दे रखी होती है क्वेश्चन में, तब आप इसे लगा सकते हो। आप एज्यूम नहीं कर सकते कि करंट की डायरेक्शन इसमें क्लॉकवाइज होगी या एंटी क्लॉकवाइज होगी, तो आप वहाँ पर नहीं एज्यूम कर सकते, आपको हमेशा दे रखा होगा क्वेश्चन में। तो चलिए इसको शुरू करते हैं, आपको किस तरह से प्रोसीड करना है। जैसे मैंने आपको पॉइंट बताए थे, आप हमेशा किसी भी एक पॉइंट से स्टार्ट हो जाइए, जो मेरे की पॉइंट्स है, मैं ऐसा मानता हूँ कि आप किसी भी एक पॉइंट से स्टार्ट हो जाइए। यहाँ से अगर मैं स्टार्ट होता हूँ तो करंट, करंट जिस टर्मिनल से एंड जिस साइन से जो बाहर निकल रही है, एग्जिट कर रही है, उस, उस पॉइंट साइन को आपको लेना है जब भी आप इक्वेशन को लिखेंगे। जैसे इस केस में अगर I one मेरा क्लॉकवाइज है तो देखिए एग्जिट कहाँ से करिए, माइनस, माइनस साइन से, तो मैं लिखूंगा माइनस फिफ्टीन वोल्ट। अब यहाँ पर देखिए, ये ध्यान रखना, जिस मैश में जिस लूप से आप जिस लूप को आप कंसिडर करते हैं तो उस लूप की करंट हमेशा डोमिनेंट होगी दूसरी करंट से, चाहे एक्चुअल में उसका आंसर कम हो, ज़्यादा हो या कम हो, बराबर भी हो जाए तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पर जिस टाइम पे आपने लूप को स्टार्ट कर दिया तो उस उस लूप की करंट हमेशा डोमिनेंट होगी इन दोनों से। मतलब इस केस में I one is always greater than I two and I three. अगर हम आई टू के फॉर्मेट में बात करेंगे तो I two is always greater than I two and I three. कब? जब हम इस लूप में Mesh Analysis अप्लाई करेंगे। अब यहाँ से अपन देखते हैं माइनस फिफ्टी हम लिख चुके हैं। अब यहाँ पर देखिए एक करंट फ्लो हो रही है towards the three ohm resistor, और अगर आप आई टू को वैल्यू देखेंगे तो ये देखिए ये करंट इस तरह फ्लो के यहाँ से आई टू आ रही है, यहाँ से I one आ रही है। अब बताइए, जैसा कि मैंने आपको बोला Mesh Analysis में हमेशा डोमिनेंट I one होगी, तो इसका आंसर हमेशा minus three I one minus I two लिखेंगे। अब सिक्स ओम की रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए I one जो है वो नीचे ग्राउंड नीचे नीचे की तरफ फ्लो हो रही है और I three ऊपर की तरफ फ्लो हो रही है। तो बताइए डोमिनेंट क्या होगा, I one या I three? तो I one dominant हो जाएगा, तो माइनस सिक्स करके I one minus I three कर देंगे।
equals to zero. ये हो जाएगी आपकी इक्वेशन वन। सेकेंड इक्वेशन हम आई टू के लिए लिखेंगे। आई टू के लिए मैं स्टार्ट करूँगा, किसी भी पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, जहाँ जहाँ से भी आपका मन करे वहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। अब देखिए टू ओम से फ्लो होने वाले करंट सिर्फ आई टू है, तो मैं सिर्फ माइनस आई टू लिख लूँगा। क्यों? क्योंकि ये ध्यान रखिएगा रेजिस्टेंस हमेशा एक पैसिव एलिमेंट है, ये कभी भी एक्टिव एलिमेंट नहीं हो सकता। तो हमेशा करंट अगर एंटर कर रही है तो हमेशा पॉजिटिव, और अगर एग्जिट करेगी तो हमेशा नेगेटिव से ही करेगी। हमेशा करंट रेजिस्टेंस से ऐसे ही फ्लो होती है। उसके बाद में जब नाइन ओम की बात करूँगा तो मैं माइनस नाइन करके लिखूँगा, आई टू और आई थ्री फ्लो हो रही है। देखिए आई थ्री टूवर्ड्स और आई टू इस तरफ फ्लो हो रही है, तो बताइए कौन सा करंट डोमिनेट होगा? आई टू, क्योंकि हम सेकंड लूप में हैं। तो ये हो जाएगा I two minus I three. Same three ohm के लिए भी हो जाएगा। अब देखिए इस फर्स्ट सिनेरियो में मैंने क्या लिखा था, minus three I one minus I two. इस केस में मैं लिखूंगा I minus I three I two minus I one equal to zero. ये हो जाएगी सेकंड इक्वेशन। अब थर्ड इक्वेशन की बात कर लेते हैं फटाफट से। इसमें मैं स्टार्ट करूँ इस पॉइंट से, तो ये प्लस से एग्जिट कर रही है, तो twenty one volt minus six I three minus I one. इसके बाद में हो जाएगा इस, इस नाइन ओम की बारी आ जाएगी, तो minus nine I three minus I two equal to zero. जब आप इसे सॉल्व करेंगे इन तीनों इक्वेशंस को, तो आई वन आपको मिलेगा टू एम्पियर, आई टू आपको मिलेगा थ्री एम्पियर और आई फोर आपको मिलेगा four ampere, sorry I three. तो ये होगा आपका आंसर। Thankyou guys.